नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका PCS Saarthi में और आप हैं मेरे साथ। मेरा नाम है सुमित कुमार और जैसा कि आप सब लोग जानते हैं दोस्तों, PCS Saarthi study IQ का एक इनिशिएटिव है और ये आपको पीसीएस एग्जाम की तैयारी करवाता है। यानी कि जो आप अपने स्टेट सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि राज्य की जो प्रशासनिक सेवाएं होती हैं उसमें आप जाने की अगर तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बिल्कुल सही जगह है PCS Saarthi, क्योंकि PCS Saarthi आपके पीसीएस एग्जाम्स के सभी सब्जेक्ट को कवर करवाता है। जो बाकी सब्जेक्ट्स में, जो बाकी स्टेट्स में, सभी स्टेट्स में जो कॉमन सब्जेक्ट हैं उनको हम यहाँ पर कवर करते हैं, जिसमें आप मेरे साथ दो बजे पढ़ते हैं हिस्ट्री दोस्तों। ठीक है दोस्तों, दो बजे आप मेरे साथ पढ़ते हैं हिस्ट्री और शाम को छः बजे हमारा सेशन रहता है आर्ट एंड कल्चर का। ठीक है दोस्तों, शाम को छः बजे हमारा सेशन रहता है आर्ट एंड कल्चर का। इसके अलावा <clears throat> संडे को संडे को आठ बजे शाम को देखेंगे, रात को आठ बजे हम लेते हैं मैराथन। ठीक है दोस्तों, संडे को एक क्लास होती है मैराथन की, जिसमें हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, जितने भी स्टेट स्पेसिफिक, जितने भी स्टेट एग्जाम्स में जितने भी स्टेट्स हुए हैं, चाहे आप उत्तर प्रदेश की बात करें, मध्य प्रदेश की, राजस्थान की, इन सभी स्टेट्स में हिस्ट्री के जो जो क्वेश्चंस आए हैं उन सभी को हम प्रीवियस ईयर की फॉर्म में यहाँ पर करते हैं। ठीक है, मैराथन में तो प्रीवियस ईयर भी हम यहाँ पर आपके साथ कवर कर रहे हैं, तो आपके प्रीवियस ईयर भी कवर होंगे और आपका सब्जेक्ट जो है डिटेल में यहाँ पर कवर करेंगे थियोरी क्लास में दो बजे और छः बजे। ठीक है दोस्तों, तो दो बजे और छः बजे पढ़ते हैं थ्योरी डिटेल में और उसके बाद हम यहाँ पर संडे को करते हैं एमसीक्यूज मैराथन की फॉर्म में। ठीक है दोस्तों, तो टाइमिंग को याद रखेंगे। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट सीरीज जो है वो शुरू की जा रही है अब, कौन सी? इसमें हम एमसीक्यू की फॉर्म में एमसीक्यू की फॉर्म में एनसीईआरटी कवर करेंगे। आप देखते हैं दोस्तों, जो एनसीईआरटी की किताब है वो छठी से लेके बारहवीं तक की बहुत इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन हर स्टूडेंट के लिए ये पॉसिबल नहीं होता है और इतना टाइम भी नहीं होता है अब, क्योंकि अब मार्केट में रिसोर्सेज बहुत बढ़ गए हैं, तो इतना टाइम नहीं होता है कि आप छठी से लेके बारहवीं तक की जो एनसीईआरटी है उसको कवर करें, फिर रेफरेंस बुक कवर करें। और आप ये देखेंगे सिर्फ कवर करना ही इंपॉर्टेंट नहीं होता, आपको नोट्स बनाने होते हैं उस ताकि आप एफिशिएंट रिवीजन कर पाएँ। तो रिवीजन जो होती है बहुत इंपॉर्टेंट होती है, इसी की वजह से हम जो एनसीईआरटीज होती हैं उसको थोड़ा कम टाइम दे पाते हैं। लेकिन इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, ताकि आपको डिटेल में जब हम थियोरी यहाँ पर पढ़ रहे हैं तो आप एनसीईआरटी को उतना डिटेल में नहीं पढ़ पाते, ये फैक्ट है। और इसी बात को ध्यान में रखते हुए हम एनसीईआरटी जो है वो कवर करेंगे किस फॉर्म में, एमसीक्यू की फॉर्म में। <clears throat> देखिए दोस्तों, जो एनसीईआरटी में और हम जो पढ़ रहे हैं उसमें जो 90% कॉमन है, ठीक है, 90% जो कॉमन है उसकी तो आपको चिंता बिल्कुल भी नहीं करनी, ठीक है। एनसीईआरटी और यहाँ पर जो भी हम पढ़ रहे हैं 90% जो कॉमन है उसकी चिंता बिल्कुल भी नहीं करनी है। अगर कुछ 10% छठी से लेके और 11वीं तक की एनसीईआरटी में अगर कुछ 10% अलग होता भी है तो हम यहाँ पर उसको एमसीक्यू की फॉर्म में कवर करेंगे ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो और सारे टॉपिक एमसीक्यू की फॉर्म में कवर होंगे, ठीक है। और क्वेश्चन की फॉर्म में जब चीज़ों को करते हैं तो वो याद भी ज़्यादा रहती हैं और उनको करने में हमें मज़ा भी आता है, ठीक है। तो याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट सीरीज़ शुरू होने वाली है, आप सभी लोगों की एनसीईआरटी कवर होगी और वो भी एमसीक्यू की फॉर्म में, ठीक है। कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि क्या इस सीरीज़ के लिए, क्या आपको इस सीरीज़ के लिए चाहिए और आप इसको वेट कर रहे हैं इसका, ठीक है। कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि क्या आप इस सीरीज़ के लिए वेट कर रहे हैं, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज़ होने वाली है दोस्तों, ठीक है। आपकी एनसीईआरटी भी कवर हो जाएगी। तो रिसोर्सेज के मामले में जहां तक बात है तो हम देखते हैं रिसोर्सेज हम यहां पर पूरी तरह से एक 360 होलिस्टिक कवरेज यहां पर करने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे रेफरेंस बुक्स हों, चाहे एनसीईआरटी हो, चाहे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हों, कुछ भी यहाँ पर हम नहीं छोड़ रहे हैं अपनी तरफ से। बाकी फिर आपको मेहनत करनी है और साथ साथ सेशन में बने रहना है और सेशन को रेगुलरली फॉलो करना है और सेशन को शेयर करना है, लाइक करना है, ठीक है दोस्तों। सभी लोगों को गुड आफ्टरनून, ठीक है। चंदन राजक जी, पूजा त्यागी जी, संजीव कुमार, अम्बेश कुमार चौधरी, अंकित राठौर जी, सीमा रानी, हयात जी, अंकित कुमार, सबको बहुत बहुत गुड आफ्टरनून। जस्सी जी सबको, ठीक है दोस्तों। सेशन को शेयर करेंगे और अभी एक इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपके साथ थोड़ी सी शेयर करी, ठीक है। तो सेशन की शुरुआत करते हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट जानकारी थी आपको मैं ऑलरेडी दे चुका हूं सेशन के बारे में। अब जैसा कि हम <clears throat> शुरू करते हैं अपने सेशन को, और हमारे ये इंपॉर्टेंट रिचुअल बन गया है कि हम यहाँ पर सेशन की शुरुआत में एक इंपॉर्टेंट क्विज लेते हैं जिससे हम अपनी पुरानी चीज़ों को रिवाइज कर पाएँ और साथ साथ अपने आप को टेस्ट भी कर पाएँ, ठीक है। और एक मज़ेदार सी चीज़ है तो बताएंगे, पहला जो क्वेश्चन है दोस्तों क्विज का, <clears throat> बताएंगे कि ग्रीक लोग ग्रीक लोग किसी को इतिहास में सैंड्रोकॉटस कहते थे, ठीक है। तो बताएंगे किस व्यक्ति को, किस शासक को ग्रीक लोग सैंड्रोकॉटस के नाम से बुलाते थे, सैंड्रोकॉटस नाम से संबंधित संबोधित करते थे, ठीक है। चलिए बिल्कुल जुड़ेंगे सेशन से, और बिल्कुल ये हमारी परंपरा बन चुकी है, शॉर्ट क्विज जो है ये परंपरा हमारी बन चुकी है और इसको हम चलाएंगे अनंत काल तक, ठीक है दोस्तों। इसको चलाएंगे अनंत काल तक ताकि क्विज, एमसीक्यूज और फिर एनसीईआरटी के एमसीक्यूज, तो आप देखेंगे आपकी थियरी जो है कितनी रिवाइज होती चली जाएगी। प्रैक्टिस पे हम बहुत फोकस कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों, प्रैक्टिस पर बहुत जोर है हमारा। <clears throat> प्रैक्टिस ही आपको जो है एग्जाम में कंफर्टेबल करवाएगी, आपकी चिंताओं को, आपकी जो आशंकाएं, जो आपकी शंकाएं हैं उन सबको दूर करेगी। ठीक है, बहुत ही सिंपल ये जवाब है दोस्तों इसका। तो इसका सही जवाब जो है, सभी लोग इसका सही जवाब दे रहे हैं, चंद्रगुप्त मौर्य इसका सही जवाब है। ठीक है दोस्तों, एकदम सही जवाब है, सभी लोगों ने इसका सही जवाब दिया है, बहुत अच्छी बात है। सेशन को बस इसी तरह से फॉलो करते रहेंगे। चलिए बताएंगे <clears throat> अगला प्रश्न बहुत सिंपल है, किसने इंडिका नामक किस किताब पुस्तक लिखी थी? ठीक है, इंडिका नामक जो किताब या पुस्तक थी वो किसने लिखी थी, कौन लेखक हैं इंडिका किताब के, बताएंगे यहाँ पर जल्दी से। ठीक है दोस्तों, चलिए बताएंगे जल्दी से, बहुत सिंपल है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, बहुत ज़्यादा सिंपल ये प्रश्न है। यहाँ पर जल्दी से बताएंगे। चंद्रगुप्त मौर्य बिल्कुल पहले वाले प्रश्न का सही जवाब है, जिन्होंने भी चंद्रगुप्त मौर्य दिया है इसका जवाब। अगला जो प्रश्न है बताएंगे, बहुत ही सिंपल है दोस्तों, बिल्कुल। चलिए दो मिनट, पाँच मिनट और पाँच सेकंड और वेट करते हैं। बहुत ही सिंपल, इसका सही जवाब है मेगस्थनीज। ठीक है दोस्तों, मेगस्थनीज इसका सही जवाब है। और मेगस्थनीज कौन थे? मेगस्थनीज जो थे एक राजदूत थे, एक राजदूत थे, यानी कि <clears throat> एक एम्बेसडर थे। किसके कोर्ट में? चंद्रगुप्त मौर्य के कोर्ट में। और किसने भेजा था इन्हें? इनको भेजा था सेल्यूकस निकेटर ने। ठीक है दोस्तों, सेल्यूकस निकेटर ने, सेल्यूकस निकेटर ने इनको भेजा था चंद्रगुप्त मौर्य के कोर्ट में। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, बहुत ज़्यादा सिंपल है। पहले तीर्थंकर कौन थे जैन धर्म में? अगर बात की जाए, जैन धर्म में तीर्थंकरों की परंपरा रही है। जैन धर्म में जिस तरह से आप देखेंगे, जिस तरह से अगर आप देखें किसी भी जो ऑर्गेनाइजेशन होती है रिलीजियस, उसमें अलग अलग समय पर गुरु आते हैं। जैसे आप सिख धर्म देखेंगे, सिख धर्म में आपको <clears throat> गुरुओं की परंपरा मिलेगी। ठीक है, गुरुओं की परंपरा मिलेगी। उसी तरह से जो जैन धर्म है उसके अंदर आपको मिलेगा कि वहाँ पर तीर्थंकरों की परंपरा है। ठीक है, तो बताएंगे दोस्तों पहले तीर्थंकर कौन थे, उनका नाम क्या था? बिल्कुल आदिनाथ के नाम से भी उनको जाना जाता था। तो जो लोग आदिनाथ जवाब दे रहे हैं एकदम सही जवाब है उनका। आदिनाथ के नाम से भी उनको जाना जाता था। और जो पहले तीर्थंकर थे जैन धर्म में वो थे ऋषभदेव। ठीक है दोस्तों, वो थे ऋषभदेव। और जो महावीर थे, जो महावीर थे वो चौबीसवें और आखिरी तीर्थंकर थे। ठीक है दोस्तों, चौबीसवें और आखिरी तीर्थंकर थे। और जो पार्श्वनाथ थे, <clears throat> जो पार्श्वनाथ थे वो तेईसवें तीर्थंकर थे। कोई नाम बता सकता है बाईसवें तीर्थंकर का क्या नाम था? बाईसवें जो तीर्थंकर थे उनका नाम कोई यहाँ पर बता सकता है? चलिए बताएंगे, 22वें तीर्थंकर का नाम बताएंगे। कुछ जो इंपॉर्टेंट हैं जैसे लास्ट के तीन याद रखेंगे और शुरू के एक आपने याद रख लिए, तो बताएंगे जो 22वें तीर्थंकर थे वो कौन थे। ठीक है दोस्तों, 22वें तीर्थंकर कौन थे? ठीक है, 22वें तीर्थंकर कौन थे दोस्तों? 22वें तीर्थंकर कौन थे? ठीक है, 22वें तीर्थंकर का नाम बताएंगे। 22वें तीर्थंकर कौन थे? तो 22वें तीर्थंकर थे नेमीनाथ। ठीक है दोस्तों, 22वें तीर्थंकर थे नेमीनाथ। नाम याद रखेंगे, वो आपसे जरूरी नहीं हर बार पहले और आखिरी ही पूछेगा, वो आपसे 22वें भी पूछ सकता है। तो 22वें जो तीर्थंकर थे वो थे नेमीनाथ। ठीक है दोस्तों, चलिए बिल्कुल अगला प्रश्न है, बात करता है कि माध्यमिक माध्यमिक का जो स्कूल है, ये स्कूल कौन सा है? ये विद्यालय वाला स्कूल नहीं है, ये है जो विचारधारा वाला स्कूल होता है, विचारधारा वाला। ठीक है दोस्तों, विचारधारा वाला जो स्कूल होता है, यानी कि स्कूल ऑफ थॉट की बात कर रहा है। ठीक है, school of school of thought की बात कर रहा है, यानी कि जो माध्यमिका विचारधारा है इसके संस्थापक कौन थे? बताएंगे कौन माध्यमिका स्कूल के संस्थापक थे। ठीक है दोस्तों, माध्यमिका स्कूल के कौन संस्थापक थे? ठीक है, चलिए श्याम जी गुड आफ्टरनून। सभी लोग यहाँ पर क्विज पर ध्यान देंगे और बताएंगे कि कैसा अगला प्रश्न का जो जवाब क्या होगा। ठीक है, चलिए बताएंगे कि भाई माध्यमिका स्कूल के संस्थापक कौन थे, माध्यमिका स्कूल ऑफ थॉट। ठीक है दोस्तों, चलिए बताएंगे माध्यमिका स्कूल ऑफ थॉट के जो संस्थापक थे वो कौन थे। शुरू करेंगे, यहाँ पर बताएंगे, अटेम्प्ट करेंगे क्वेश्चन को। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। ठीक है दोस्तों, माध्यमिका स्कूल के संस्थापक कौन थे? ठीक है, बताएंगे माध्यमिका स्कूल ऑफ थॉट के संस्थापक कौन थे। ठीक है, माध्यमिका स्कूल जो थॉट था, विचार था, उसके संस्थापक थे नागार्जुन। ठीक है दोस्तों, नागार्जुन जो थे वो माध्य माध्यमिका स्कूल के संस्थापक थे। ठीक है, चलिए अगला जो प्रश्न है यहाँ पर बताएंगे, बहुत ही सिंपल है, कौन ऐसे शासक थे या कौन ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने अशोका का जो पिलर तोपारा, तोपारा कहाँ पर है? तोपारा हरियाणा में है दोस्तों, हरियाणा के तोपारा से दिल्ली में शिफ्ट किया था। ठीक है, बताएंगे कौन ऐसे शासक थे, कौन ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने जो हरियाणा के तोपारा का जो पिलर था, अशोका का पिलर, उसको शिफ्ट करा था दिल्ली में। तो यहाँ पर बताएंगे, बहुत ही सिंपल इसका जवाब है।
<clears throat> बताएंगे, जल्दी जल्दी इसको अटेम्प्ट करेंगे, क्विज ज़्यादा लंबा नहीं खींचेंगे क्योंकि हमें सेशन भी शुरू करना है। बहुत ही सिंपल इसका जवाब है, ठीक है। चलिए, जो अगल जो शिफ्ट करा था वो करा था तोपारा से दिल्ली फिरोज शाह तुगलक ने, और इन्होंने तोपारा से और मेरठ से, ठीक है दोस्तों, मेरठ से दो जो पिलर थे, एक मेरठ का एक हरियाणा तोपारा का, इसको शिफ्ट करके कहाँ ले गए थे? दिल्ली में, ठीक है। तो दिल्ली में दो पिलर शिफ्ट किसने करे थे? हरियाणा और मेरठ से दो पिलर शिफ्ट करने वाले व्यक्ति कौन थे, शासक कौन थे? वो थे फिरोज शाह तुगलक, जिन्होंने अशोका के जो पिलर थे उनको शिफ्ट करा था तोपारा और मेरठ से दिल्ली में। चलिए, तो यहाँ पर आप देखते हैं, शुरुआत करते हैं। आज जो हम पढ़ रहे हैं दोस्तों, आज जो हम पढ़ रहे हैं ये लास्ट क्लास है और मौर्यन साम्राज्य यहाँ पर खत्म हो जाएगा आज। आज मौर्यन साम्राज्य का यहाँ पर एंड हो जाएगा और चैप्टर में भी आप देखेंगे कि मौर्यन साम्राज्य का यहाँ पर एंड हो जाएगा, ठीक है। और मौर्यन साम्राज्य का एंड कैसे हुआ हम यहाँ पर जानेंगे, क्या कारण थे जिससे मौर्यन साम्राज्य का पतन हुआ ये पढ़ेंगे। दूसरी चीज़ आज पढ़ेंगे कि मौर्यन सोसाइटी और मौर्यन समाज जो था उस समय, मौर्यन शासनकाल के दौरान समाज और सोसाइटी किस तरह की चीज़ों पे चल रहे थे, किस प्रकार का समाज था और किस तरह का आर्किटेक्चर और आर्ट फॉलो करते थे। जाहिर सी बात है जब समाज की बात कर रहे हैं तो उनका आर्ट और आर्किटेक्चर भी हम थोड़ा सा ऊपरी तौर पर देखेंगे, ऊपरी तौर पर देखेंगे। क्यों? क्योंकि इसको डिटेल में हम कवर कर चुके हैं, एक अशोका के समय पर और दूसरा आर्ट एंड कल्चर की क्लास में। <clears throat> तो मौर्यन समय का जो आर्ट और आर्किटेक्चर है वो हम आर्ट एंड कल्चर की क्लास में कवर कर चुके हैं। तो जिन भी लोगों ने अगर मान लीजिए नहीं ले पाए हैं वो क्लास, तो वो आर्ट एंड कल्चर की क्लास को देखेंगे। और उसके अलावा लास्ट जो क्लास थी हमारी जिसमें हमने अशोका का साम्राज्य पढ़ा था, आप देखेंगे उसमें भी हमने आर्ट और आर्किटेक्चर कुछ कुछ वहाँ पर थोड़ी बहुत डिटेल में वहाँ पर भी हमने कवर किया था, ठीक है दोस्तों। चलिए तो <clears throat> ठीक है, तो यहाँ पे देखते हैं कि उस समय की जो सोसाइटी थी, दरअसल हमने देखा कि वर्ण व्यवस्था काफ़ी ज़्यादा उस समय काफ़ी रिजिड हो गई थी, काफ़ी पुख्ता तरीके से जो वर्ण व्यवस्था थी उसको फॉलो किया जाता था। और इसी वजह से वर्ण व्यवस्था के वर्ण व्यवस्था की जो खराब बातें थी, वर्ण व्यवस्था की जो <clears throat> जो कुरीतियाँ थी, <clears throat> वर्ण व्यवस्था की जो समस्याएं थी, उसी से उसी का सामना करने के लिए और उसी की वजह से पैदा हुए क्या आप देखेंगे उस समय जैनिज्म बहुत फैला, ठीक है। जैनिज्म हालांकि काफ़ी पुराना धर्म है, लेकिन देखेंगे बुद्धिज्म जो है उस समय पैदा हुआ, ठीक है दोस्तों। बुद्ध धर्म जो है वो पैदा हुआ, बुद्ध धर्म पैदा हुआ, जिसमें एक मुख्य कारण ये भी था कि वहां पर आप देखेंगे वर्ण व्यवस्था में जो समाज में जो बुराइयां थी उसकी वजह से भी जो बुद्ध धर्म है उसका जन्म होता है। लेकिन बुद्ध धर्म जो है देखेंगे जो वर्ण व्यवस्था है उसको चुनौती तो जरूर देता है, लेकिन बाद में उसके बावजूद भी वर्ण व्यवस्था बाद में बनी रहती है और चलती रहती है, ठीक है। यानी कि जो मौर्यन समाज, जो सोसाइटी थी, उसमें बुद्ध धर्म के आ जाने के बावजूद भी वहां पर वर्ण व्यवस्था जो थी वो बाद में ऐसे ही चलती रही, वो बनी रही। वर्ण व्यवस्था में कोई बड़े बदलाव नहीं आए बुद्ध धर्म के प्रयासों के बावजूद भी, ठीक है। और हालांकि एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखने को मिली, क्योंकि हम जब बात कर रहे हैं तो महाजनपद काल से हम चलते हुए आए थे, ठीक है, महाजनपद काल से हम चलते हुए आए थे, कहाँ पर? मौर्यन काल में। महाजनपद काल से मौर्यन काल में जब चलते आए तो यहाँ से हमने देखा कि इन दोनों ही कालों में जो सिटीज़ थी, जो शहर थे, उनका विकास होता है, जो जो मटीरियलिज्म है, जो डेवलपमेंट है, उसमें काफ़ी ज़्यादा विकास होता है। और इस वजह से आप देखेंगे कि यहाँ पर ट्रेड और कॉमर्स यानी कि व्यापार बढ़ता है, व्यापारिक गतिविधियां बढ़ती है, तो समाज में कुछ सुधार आएगा। तो उससे ये हुआ कि यहाँ पर जो वैश्यस थे, ठीक है दोस्तों, उनका सोशल स्टेटस जो कि जो थर्ड लेवल पर आते थे वर्ण व्यवस्था में, जो थर्ड लेवल पर आते थे, उनका यहाँ पर सोशल स्टेटस थोड़ा सा इम्प्रूव हुआ। और उसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे कि जो शूद्र थे उनका भी जो स्टेटस था थोड़ा सा सुधरा। किस तरह से? जो शूद्र जो समाज में वर्ण व्यवस्था के चौथे पायदान पर आते थे, इन लोगों को कारीगरी जैसे काम करने के लिए और कारीगरी जैसे काम, और उसके अलावा यहाँ पर ये किस प्रकार के काम करने लगे, उसके अलावा खेती में भी पार्टिसिपेट करने लगे, ठीक है। तो वर्ण व्यवस्था में आप देखेंगे कि इस समय मौर्यन काल में आपको थोड़ी सी स्थिति जो है नीचे के जो समाज के तबके के जो लोग हैं उनकी स्थिति थोड़ी सुधरी। क्यों? क्योंकि ट्रेड और कॉमर्स हुआ, ट्रेड एंड कॉमर्स की वजह से, ठीक है, ट्रेड और कॉमर्स की वजह से। यानी आप कह लें कि शहरीकरण जो है वो इस तरह की व्यवस्थाओं के लिए एक तरह से चुनौती का कार्य करता है। तो यही सेम बात आपको यहाँ देखने को मिलेगी। उसके अलावा आप देखेंगे हालांकि जो वर्ण व्यवस्था में <clears throat> तीसरे और चौथे पायदान पे थे, इनकी सामाजिक स्तर में कुछ यहाँ पर बदलाव आए, कुछ सुधार हुआ, लेकिन जो संख्या थी ओवरऑल किनकी, अनटचेबल, यानी कि जिनको अस्पर्श समझा जाता था, जिनको अनटचेबल समझा जाता था, उनकी यहाँ पर आप देखेंगे कि उनकी यहाँ पर संख्या बढ़ी। और इनको क्या कहा जाता था, जिनसे अनटचेबिलिटी प्रैक्टिस की जाती थी, इनको उस समय चंडाल कहा जाता था। तो याद रखेंगे कि चंडाल शब्द का मतलब क्या था, इसका मतलब था अनटचेबल्स, ठीक है।
अनटचेबल्स, ठीक है। उस समय जो अस्पृश्यता थी, छुआछूत थी, उसको जो प्रैक्टिस किया जाता था वो किन लोगों के साथ किया जाता था? वो किया जाता था चंडाल, यानी कि जो अनटचेबल लोग थे इनके साथ किया जाता था। उसके अलावा आप देखेंगे कि स्लेवरी यानी कि जो दास प्रथा थी वो भी यहाँ पर एग्जिस्ट करती थी। तो मौर्यन समय में आप देखेंगे कि दास प्रथा भी एग्जिस्ट करती थी। तो अगर कभी प्रश्न आता है कि क्या मौर्यन काल में आपको दास प्रथा दिखती है, मौर्यन काल में क्या दास प्रथा आपको देखने को मिलती है, क्या वहां पर दास प्रथा एग्जिस्ट करती थी, तो बिल्कुल मौर्यन समय में भी दास प्रथा जो है एग्जिस्ट करती थी। ठीक है दोस्तों, तो मौर्यन समय में भी दास प्रथा एग्जिस्ट करती थी। उसके अलावा आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको अशोका के जो इंस्क्रिप्शंस हैं उनमें भी आपको रेफरेंस मिलता है कि हाँ मौर्यन काल में दास प्रथा जो है वो एग्जिस्ट किया करती थी। ठीक है, और अब देखते हैं <clears throat> तो हमने सोसाइटी समझी, मौर्यन समय की सोसाइटी कैसी थी। पहली बात अभी भी वर्ण व्यवस्था पर थी, बिल्कुल। दूसरी, जो वर्ण व्यवस्था के जो थर्ड और फोर्थ पायदान पर जो लोग आते थे उनकी थोड़ी सी इंप्रूवमेंट हुई थी, उनकी जो सोशल स्टेटस था थोड़ा इंप्रूव हुआ था। और तीसरा हमने पॉइंट समझा कि जो अनटचेबल्स थे, ठीक है, अनटचेबल्स जो थे उनकी संख्या में भी यहाँ पर बढ़ोतरी हुई थी, क्योंकि तीसरे और चौथे पायदान के लोगों का सोशल स्टेटस बढ़ा था। कहीं आप इससे कंफ्यूज ना हो जाए कि अनटचेबिलिटी भी कम हुई होगी, लेकिन अनटचेबिलिटी बढ़ी थी। तो वो आपसे इस प्रकार के क्वेश्चन बना के पेपर में पूछ सकता है। पहली स्टेटमेंट बनाएगा कि जो वैश्य और शूद्र थे उनके सोशल स्टेटस में थोड़ा सा बदलाव आया और वहां पर उनको और कुछ कार्य करने के भी अनुमति मिल गई, तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट होगी। फिर जब आप दूसरी स्टेटमेंट पढ़ेंगे कि जो अस्पृश्यता थी उसमें भी बढ़ोतरी हुई, तो आपको लगेगा कि जब वर्ण व्यवस्था के तीसरे और चौथे पायदान के लोगों का अगर सोशल स्टेटस इंप्रूव हो रहा है तो अनटचेबिलिटी भी शायद कम हुई होगी। लेकिन यहां पर यही चीज याद रखनी है कि जो थर्ड और फोर्थ लेवल के सोशल स्टेटस में जो बढ़ोतरी हुई, लेकिन फिर भी अनटचेबिलिटी आपको देखने को मिलेगा, जो जिनको चंडाल कहा जाता था उनके साथ यहां पर आपको अस्पृश्यता बढ़ती हुई नजर आएगी। ठीक है, समझ गए इस बात को। और तीसरी बात हम याद रखेंगे सोसाइटी के बारे में, वो थी दास प्रथा। ठीक है, दास प्रथा। तो मौर्यन समय में दास प्रथा भी एग्जिस्ट किया करती थी। कई अर्थशास्त्र में भी कई रेफरेंसेस हैं। ठीक है दोस्तों, अर्थशास्त्र जो लिखा गया है आचार्य चाणक्य के द्वारा, जो चाणक्य ने अर्थशास्त्र लिखा है उसमें भी दास जो किस प्रकार के दास होते हैं और दासों के साथ किस प्रकार का ट्रीटमेंट किया जाना चाहिए, इस प्रकार के रेफरेंसेस आपको मिलते हैं। तो ये सारे सबूत बताते हैं कि मौर्यन समय में दास प्रथा भी एग्जिस्ट करती थी। तो चार सिंपल पॉइंट हैं मौर्यन सोसाइटी के रेफरेंस में, इनको हम याद रखेंगे। ठीक है, चलिए क्योंकि इनसे वो Prelims और मेंस दोनों ही तरह के क्वेश्चन बना सकता है। ठीक है दोस्तों, चलिए हम्म अब देखते हैं, जब मौर्यन सोसाइटी की बात कर रहे हैं तो मौर्यन सोसाइटी में हम उनका आर्ट और आर्किटेक्चर, उनका कल्चर भी देखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखते हैं अशोका के पिलर हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, काफ़ी डिटेल में हमने कवर किया है। तो हम यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पिलर्स के नाम देख लेते हैं। हालांकि हम इनको डिटेल में आर्किटेक्चर में जो आर्ट एंड कल्चर की क्लास है उसमें कवर कर चुके हैं, तो आप उस क्लास को ज़रूर देखिएगा। मौर्यन साम्राज्य का समय का जो आर्ट और आर्किटेक्चर था हमने उसको डिटेल में कवर किया है। तो आप देखेंगे यहाँ पर इंपॉर्टेंट पिलर्स थे, जैसे रामपुरवा, जहाँ पर आपको मिलेगा बुल कैपिटल मिलेगा, जो कि आपको अब कहाँ मिलेगा, रामपुरवा बुल कैपिटल शिफ्ट कर दिया गया है, कहाँ पर, राष्ट्रपति राष्ट्रपति भवन के बाहर। ठीक है दोस्तों, तो राष्ट्रपति भवन के बाहर क्या मिलेगा, रामपुरवा बुल। ये हम ऑलरेडी क्लास में डिटेल में कवर कर चुके हैं, आप जाकर देख सकते हैं। लौरिया नंदनगढ़ का पिलर मिलेगा, सारनाथ का पिलर आपको मिलेगा, जहां से हमारा नेशनल एम्बलम आया है। ठीक है, नेशनल एम्बलम हमारा हमने लिया है, जिसमें चार जो शेर हैं, चार जो सिंह हैं, वो अलग अलग चार दिशाओं में देख रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ से हमने देखा है। उसके अलावा मोनोलिथिक स्ट्रक्चर होता था, यानी कि एक ही पत्थर का, एक ही हिस्से का पूरा पिलर बना होता था, और चुनार सैंडस्टोन होता था। चुनार मतलब उत्तर प्रदेश में एक जगह है चुनार, वहाँ से इस बालू पत्थर की खुदाई करके निकाला जाता था, और यहाँ से आप देखेंगे कि चुनार सैंडस्टोन का इस्तेमाल होता था किसमें, जो मौर्यन समय के अशोकन पिलर थे। पिलर आप जानते हैं दोस्तों, पिलर बहुत ही सिंपल है, ये बिहार के एक पिलर का एग्जाम्पल है, बिहार के एक पिलर का एग्जाम्पल है। फिर भी बता देता हूँ एक बार जल्दी से। अशोकन पिलर की खास बात यह है कि इसमें आपको बेस नहीं मिलेगा, बेस नहीं मिलेगा। ठीक है, ईरानियन पिलर्स में आपको, ठीक है, ईरानियन पिलर्स में आपको बेस मिलेगा। ठीक है, ईरानियन पिलर्स में बेस मिलेगा, अशोकन पिलर में नहीं मिलेगा। अशोकन पिलर में जो ये पिलर का जो मेन पार्ट है, जो स्तंभ है, जो सर्कुलर, जो सिलेंडरिकल पार्ट है, ठीक है, जो बेलन के आकार का ये पार्ट है, ये आपको जो दिखेगा ये दिखेगा मोनोलिथ। ठीक है, मोनोलिथ, मोनोलिथिक, यानी कि एक ही एक ही एक ही पत्थर से बना हुआ, एक ही पूरे पत्थर के टुकड़े से बना हुआ। जबकि ईरानियन पिलर में आपको दिखेगा कि उनका जो पिलर है, उनका जो बेलन है, उनका जो ये सिलेंडरिकल पार्ट है, ये बना होता है कई तरह के अलग अलग कई हिस्से जो होते हैं उनको ये आपस में जोड़ते हैं, जिससे उनका पिलर बनता है। और उनके पिलर के नीचे आपको दिखेगा कि एक इस तरह से बेस होता है और उसके ऊपर पिलर खड़ा होता है। यहाँ पर फिर देखेंगे कि जो अशोकन पिलर है इसमें आपको दिखेगा कैपिटल, इसको कहते हैं हम कैपिटल। ये कैसा होता है, या तो बेल की शेप में होगा या फिर फ्लावर या फिर लोटस की शेप में होगा, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर एक और ऐसे देखने को मिलेगा, इसके ऊपर एक प्लेटफॉर्म मिलेगा जिसको हम कहते हैं अबैकस। और अबैकस के प्लेटफॉर्म के ऊपर मेन जो जानवर होता है, जो एनिमल होता है, वो आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो कहीं कहीं पे आपको जैसे शेर बैठा हुआ दिख रहा है, सारनाथ में शेर जो है आपको चार शेर इस तरह से खड़े हुए दिखेंगे, ठीक है। चार शेर आपको खड़े हुए दिखेंगे और इनके पीछे एक और तीन शेर इस तरह से आपको दिखेंगे, ठीक है। तीन शेर आपको इस तरह से दिखेंगे कहाँ पर, सारनाथ में। और अगर रामपुरवा, ठीक है, रामपुरवा के पिलर की बात की जाए तो वहाँ पर आपको क्या मिलेगा, वहाँ पर आपको बुल कैपिटल देखने को मिलेगा, ठीक है। रामपुरवा की बात की जाए तो वहाँ पर आपको बुल कैपिटल देखने को मिलेगा। और ये कहाँ शिफ्ट किया हुआ है, ये राष्ट्रपति भवन पर शिफ्ट किया गया है, ठीक है दोस्तों, राष्ट्रपति भवन पर शिफ्ट किया गया है। दोस्तों ज़ुकाम और तबीयत थोड़ी ठीक ना होने की वजह से मुझे थोड़ा धीरे बोलना पड़ रहा है, तो कृपया मेरे साथ बने रहें और साथ दें, क्योंकि ज़ोर से बोलने पर काफ़ी ज़ोर पड़ रहा है। तो पूरी क्लास में आज इस तरह से ही बात करेंगे, ठीक है। तो आई थिंक आई होप किसी को भी इससे कोई समस्या नहीं होने वाली है, ठीक है। धीरे धीरे बोल के सब कुछ कवर लेकिन ज़रूर करेंगे। चलिए, तो मैंने आपको रिवीजन करा दी है पिलर की कि किस प्रकार का जो अशोकन पिलर था वो हुआ करता था, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पर स्तूप एक दूसरा आर्किटेक्चर है फॉर्म मौर्यन समय का। मौर्यन समय का एक और आर्किटेक्चर है, एक तो है पिलर, दूसरा है स्तूप, स्तूप, ठीक है, तीसरा है rock cut caves, rock cut caves, चौथा है स्कल्पचर्स, स्कल्पचर्स यानी कि मूर्तियां, ठीक है दोस्तों, स्कल्पचर्स यानी कि मूर्तियां। तो जो स्तूप थे, स्तूप आखिर हुआ क्या करते थे, स्तूप जो होते थे उसमें क्या होता था, जो भी बुद्धिस्ट जो रेलिक्स होते थे यानी कि जो अवशेष होते थे उनको रखा जाता था कहाँ पर, स्तूप में, ठीक है। तो स्तूप जो है वो एक तरह से अंतिम संस्कार के बाद जो अवशेष बचते थे उनको यहाँ पर रखा जाता था। और अशोका ने चौरासी हज़ार स्तूप बनवाए थे। <coughs> जो अशोका थे, सम्राट अशोका, उन्होंने चौरासी हज़ार स्तूप बनवाए थे और जिसका एक एग्जाम्पल आपको दिखेगा अशोकन समय का, मौर्यन समय का स्तूप वो था, मौर्यन समय का स्तूप वो था सांची स्तूप। ठीक है दोस्तों, वो था सांची स्तूप। मुझे बताएंगे पोस्ट मौर्यन समय का, पोस्ट मौर्यन समय का स्तूप कौन सा है? नाम बताएंगे दोस्तों, पोस्ट मौर्यन समय के एक स्तूप का नाम बताएंगे। ठीक है, पोस्ट मौर्यन समय के एक स्तूप का नाम बताएंगे जल्दी से, और देखते हैं कि एक स्तूप क्या होता है, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए हैं आर्ट आर्ट एंड कल्चर में हमने जो स्तूप पढ़ा था उसको काफ़ी दिन हो गए हैं यहाँ पर रिवाइज़ किए हुए, तो यहाँ पर इसको रिवाइज़ करते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर इसको रिवाइज़ करते हैं। क्या आप सभी को मेरी आवाज़ आ रही है दोस्तों? क्या आप सभी लोग मुझे सुन पा रहे हैं? ठीक है, चलिए बताएंगे यहाँ पर कि ठीक है, तो एक सिंपल जो स्तूप का एग्जाम्पल है वो है भरहुत स्तूप का। भरहुत का जो स्तूप है वो पोस्ट मौर्यन समय का एक स्तूप है। ठीक है, पोस्ट मौर्यन पोस्ट मौर्यन फेज का एक स्तूप है। ठीक है दोस्तों, पोस्ट मौर्यन समय का एक स्तूप है। तो ये स्तूप देखेंगे, ठीक है, और देखेंगे कि यहाँ पर ये जो है इसको बोलते हैं हम तोरण, इसको बोलते हैं तोरण, और इसको बोलते हैं मेढ़ी, इसको बोलते हैं अंडा, इसको बोलते हैं हर्मिका। ठीक है, इसको बोलते हैं हर्मिका। ये जो छड़ी सी है यहाँ पर इसको बोलते हैं यस्ती, और ये जो इस तरह से आपको छतरी जैसे दिख रहे हैं तो इनको छत्र ही कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, तो हमने यहाँ पर देख लिए हैं। और जो मेढ़ी और अंडा के बीच में ये जो रास्ता दिख रहा है इसको यहाँ पर हम प्रदक्षिणा पाथ ही कहते हैं। ठीक है, प्रदक्षिणा पाथ, इसको प्रदक्षिणा पाथ ही कहा जाता है। ठीक है, <coughs> तो सिंपल हमने देख लिया कि किस प्रकार की जो चीज़ें हैं, जो किस प्रकार की चीज़ें हैं एक स्तूप के अंदर होती हैं। ठीक है, <coughs> और फिर उसके बाद होता है रॉक कट आर्किटेक्चर। ठीक है, मौर्य समय में आपने देखा कि रॉक कट आर्किटेक्चर की शुरुआत होती है, जिसमें हमने देखा बेसिक जो सबसे एग्जाम्पल था वो था बराबर हिल्स का। ठीक है, और नागार्जुनी हिल्स का। लोमास ऋषि केव बराबर हिल्स में एक गुफा है जो कि बनाई गई थी, चट्टान को काट कर उसमें रहने की जगह बनाई गई थी, और आप देख सकते हैं ये है लोमास ऋषि केव। किसने बनवाई थी ये? ये अशोका के, ठीक है, राजा अशोका के पोते थे राजा दशरथ।
राजा दशरथ, उन्होंने ये गुफा बनवाई थी, उसका निर्माण करवाया था और आजीविका साधु जो होते थे उनके <coughs> उनको दान में दी थी, उनको ये दिया था, ठीक है। और आप देख सकते हैं कि रॉक कट आर्किटेक्चर की शुरुआत यहाँ पर होती है। फिर आप देखेंगे कि अजंता जो गुफाएं हैं वो दिखेंगी, बाद में एलोरा भी दिखेंगी, ठीक है। लेकिन जो शुरुआत मौर्यन समय से होती है रॉक कट आर्किटेक्चर की, इसको ध्यान रखेंगे। सबसे पहले रॉक कट आर्किटेक्चर जो इंसान ने गुफाएं काटी और फिर बनाई, नेचुरल केव्स की बात नहीं हो रही है यहाँ पर, जो इंसान ने गुफाएं काट कर बनाई उसकी बात हो रही है। तो उसकी शुरुआत आपको मौर्यन काल में होती दिखेगी और उसके एग्जाम्पल याद रखेंगे कौन से, नागार्जुनी, नागार्जुनी और बराबर, बराबर के <coughs> और धौली के, धौली जो केव है वो भी इंपॉर्टेंट केव है जहाँ पर आपको एक हाथी का स्कल्पचर मिलेगा, ठीक है दोस्तों। धौली केव है जो कि हाथी का स्कल्पचर आपको इस तरह से मिलेगा, ये भी मौर्यन काल का है, ये आपको कलिंग में मिलेगा, ठीक है दोस्तों। कलिंग जो युद्ध हुआ था उसका इंस्क्रिप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। उसके अलावा आप देखें रॉक कट की हमने बात करी, इंपॉर्टेंट जो आर्किटेक्चर था स्तूप के बाद पिलर याद रखेंगे जब भी मौर्यंस की बात होगी, पिलर, स्तूप, रॉक कट केव्स, और अब बात होगी किसकी, स्कल्पचर्स की, ठीक है दोस्तों। स्कल्पचर्स की बात होगी और स्कल्पचर्स में सबसे ज़्यादा एक ही फेमस एग्जाम्पल है जिसको याद रखेंगे, वो है दीदारगंज यक्षिणी। दीदारगंज यक्षिणी को याद रखेंगे, जो यक्ष और यक्षिणी है, यक्ष और यक्षिणी जो है इनकी आपको मूर्तियां मिलेंगी कहाँ पर, स्तूप के बाहर, स्तूप के बाहर, ठीक है। स्तूप के बाहर जो गेट होता है तोरण, वहां पर आपको इनकी मूर्तियां दिख जाएंगी। तो यक्ष और यक्षिणी आप याद रखेंगे। दीदारगंज यक्षिणी, दीदारगंज यक्षिणी जो है उसका नाम याद रखेंगे दोस्तों, दीदारगंज यक्षिणी का। और दीदारगंज यक्षिणी कौन से काल से है, ये मौर्यन काल से है, ठीक है दोस्तों। दीदारगंज यक्षिणी मौर्यन काल से है, देखेंगे फोटो, ठीक है। ये है दीदारगंज यक्षिणी, ठीक है। दीदारगंज यक्षिणी काफ़ी ज़्यादा पॉलिश्ड, आप देखेंगे काफ़ी ज़्यादा पॉलिश्ड एक मूर्ति है, पॉलिश्ड स्कल्पचर है, तो काफ़ी ज़्यादा एडवांस स्ट्रक्चर है, काफ़ी ज़्यादा फिनिशिंग से बना हुआ स्ट्रक्चर है। और नाम याद रखेंगे, कभी नहीं भूलेंगे, दीदारगंज यक्षिणी, ठीक है दोस्तों। दीदारगंज यक्षिणी को याद रखेंगे।
ठीक है, दीदारगंज यक्षिणी। और जो <clears throat> मैंने आपको बताया कि भरहुत जो स्तूपा था, भरहुत स्तूप जो था वो पोस्ट मौर्यन समय का है, ठीक है। और जो चौखंडी जो स्तूप है, चौखंडी जो स्तूप है और धामेक जो स्तूप है, ये आपको मिलेगा गुप्ता समय का, ठीक है दोस्तों। कौन सा गुप्ता समय का मिलेगा? चौखंडी और धामेक स्तूप। तो जो मौर्यन समय का स्तूप है वो है सांची स्तूप, ठीक है, मौर्यन समय का सांची स्तूप। पोस्ट मौर्यन, मौर्यन के बाद वाला भरहुत, भरहुत, और उसके बाद मिलेगा आपको गुप्ता समय की जब बात होगी तो आपको वहाँ मिलेगा चौखंडी और धामेक। तो इस तरह से भी एग्जाम्पल्स याद रखने हैं कि स्तूप हर समय के एक एक एग्जाम्पल आप याद रखेंगे तो पेपर में आपसे जब वो क्वेश्चन स्तूप आर्किटेक्चर पे पूछेगा कि भाई अलग अलग काल में स्तूप आर्किटेक्चर अलग अलग तरीके से आपको देखने को मिलेगा, तो उस पर आपसे जब भी प्रश्न पूछेगा तो हर एक फेज़ का आपको उसमें एग्जाम्पल याद होगा, ठीक है। तो आप वहाँ पर एग्जाम्पल दे पाएंगे और एग्जाम्पल से ही एक प्रश्न जो है, क्वेश्चन जो है, उसका आंसर अच्छा बनता है। स्टोन पोर्ट्रेट मिलता है आपको मौर्यन समय का, किसका? राजा अशोका का। देखिए कितनी <clears throat> इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, ये ओनली सिर्फ अकेला ऐसा चित्र है, मूर्ति है जो राजा अशोका की है, ठीक है दोस्तों। राजा अशोका की ओनली सर्वाइविंग जो स्कल्पचर है, जो मूर्ति है, जो आपको देखने को मिलेगा। ये वाला फैक्ट शायद किताबों में भी आपको नहीं मिलेगा, एनसीईआरटी में ये वाला फैक्ट नहीं है, ठीक है दोस्तों, एनसीईआरटी में आपको ये फैक्ट नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप <clears throat> कोई रिपोर्ट देखेंगे, द हिंदू की एक रिपोर्ट थी, उसके अंदर ये था कि ये वाली मूर्ति जो है मिली थी कर्नाटका के कंगनहल्ली में, जहाँ पर सन्नाटी के पास, जहाँ पर आपको राजा अशोक का पहला, ठीक है, राजा अशोक का, <clears throat> ठीक है, राजा अशोक का आपको क्या मिलेगा दोस्तों, एक ओनली सर्वाइविंग स्कल्पचर मिलेगा राजा अशोक का, अशोक का, और वो है ये। तो इसको याद रखेंगे क्योंकि ज़्यादा पेपर में अभी तक पूछा नहीं गया है, ज़्यादा पेपर में अभी तक पूछा नहीं गया है, तो इसलिए याद रखेंगे कि राजा अशोक का जो स्कल्पचर है, जो उनकी मूर्ति है, ओनली ऐसी सर्वाइविंग मूर्ति है जो आपको कहाँ मिलती है, तो वो आपको मिलती है कर्नाटका के कन्नंगहल्ली में, ठीक है, कर्नाटका के कनगनहल्ली में आपको मिलेगी किसकी मूर्ति? राजा अशोक की, और उनकी वो एक ही सर्वाइविंग मूर्ति है। याद रखेंगे इस बात को, बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे, पेपर में कभी भी पूछ सकता है, और आप देखिएगा ज़्यादातर लोगों को ये फैक्ट पता भी नहीं होता है, ठीक है। चलिए।
उसके अलावा आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ये सब देखा। उसके अलावा कुछ और जो उस समय की सोसाइटी में इंपॉर्टेंट जो चीज़ थी वो क्या थी, वो थी लोहा, ठीक है। लोहे से क्या हुआ, शहरों का विकास हुआ, खेतों का विकास हुआ, क्योंकि फसल जो थी उसकी कटाई अच्छी होने लगी, लोहे के हल बनने लगे, जंगल काटने के लिए औजार जो थे वो लोहे से अच्छे बनने लगे। उसके अलावा लड़ने के लिए जो हथियार बनने लगे सेनाओं के लिए वो भी अच्छे बनने लगे। और इसी वजह से आप देखेंगे कि मगध जो साम्राज्य था, जिनके पास लोहा अधिक मात्रा में था, उनका विस्तार बहुत आक्रामक रूप से हुआ और ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसके, मौर्यन सोसाइटी में, ठीक है। तो आयरन, लोहा जो था बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, उससे मटीरियल कल्चर जो था, जैसे शहर बने, सेनाएं विस्तार हुआ, इस तरह की चीज़ें जो थी ये भी लोहे पर निर्भर थी। यानी लोहे के फैलने के, लोहे की औजारों के इस्तेमाल का ये एक तरह से क्या थे, आउटकम थे, आउटकम थे, ठीक है। चलिए उसके अलावा और इस समाज में क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, जो पंच मार्क्ड कॉइन्स थे वो कैसे थे, कॉइन्स जो थे वो कैसे थे, वो थे पंच मार्क्ड, ठीक है दोस्तों। कॉइन्स कैसे थे, कॉइन्स थे पंच मार्क्ड। उसके अलावा पॉटरी कैसी थी, पॉटरी थी NBPW, इसका मतलब होता है, इसका मतलब होता है नॉर्दर्न ब्लैक, ठीक है, polished, northern black polished ware, ठीक है, नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर, यानी कि NBPW का मतलब क्या होता है, नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर। जिस तरह से हमने पढ़ा था कि हड़प्पा सभ्यता के लोग रेड और ब्लैक पॉटरी का इस्तेमाल करते थे। उसके बाद हमने पढ़ा कि वैदिक समय के लोग, खास तौर पर लेटर वैदिक जो लोग थे वो किस तरह का इस्तेमाल करते थे, वो पेंटेड ग्रे वेयर यानी कि ग्रे कलर के बर्तनों का इस्तेमाल करते थे। और जो महाजनपद काल के लोग थे वो इस्तेमाल करते थे नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर। इस इसीलिए महाजनपद काल को NBPW phase भी कहा जाता है। और महाजनपद काल के लोग जो जिस पॉटरी का इस्तेमाल करते थे उसी तरह के खास मिट्टी के बर्तन का इस्तेमाल मौर्यन समय के लोग भी करते थे। तो इसीलिए यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा कि northern black polished ware, northern black polished ware, ठीक है, नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर जो कि NBPW pottery थी उसका इस्तेमाल मौर्यन साम्राज्य के लोग करते थे, ठीक है। और कैसी जली हुई बर्न्ट ब्रिक्स का और टिम्बर लकड़ी का इस्तेमाल करते थे, लकड़ी का इस्तेमाल करते थे। इसका बेस्ट जो एग्जाम्पल है मौर्यन समय का वो है पैलेस ऑफ पैलेस ऑफ कुमराहार, ठीक है दोस्तों। पैलेस ऑफ कुमराहार जो है वो लकड़ी से बना हुआ है और आपको देखने को मिलेगा वो किसका, चंद्रगुप्त मौर्य का पैलेस हुआ करता था और काफ़ी ज़्यादा वो शानदार और काफ़ी सुंदर पैलेस था <clears throat> जो कि ईरानियन आर्किटेक्चर से इंस्पायर्ड बताया जाता है, ठीक है, ईरानियन आर्किटेक्चर से इंस्पायर्ड बताया जाता है।
उसके अलावा वहाँ पर लोग पानी के लिए इस्तेमाल करते थे, <coughs> रिंग वेल्स का इस्तेमाल करते थे। पानी के लिए लोग रिंग वेल्स का इस्तेमाल करते थे। इस प्रकार के जो कुएं होते थे उसका इस्तेमाल लोग मौर्यन समय में करते थे। <coughs> तो याद रखेंगे रिंग वेल्स का इस्तेमाल कहाँ होता था? मौर्यन समय में। मौर्यन समय में लोग रिंग वेल्स का इस्तेमाल करते थे अपनी पानी की जो ज़रूरतें थी, जो उनकी पानी की समस्याएं थी, उनको पूरा करने के लिए, ठीक है। तो याद रखेंगे रिंग वेल्स का इस्तेमाल मौर्यन समय के लोग किया करते थे। उसके अलावा देखते हैं अब मौर्यन समय के, मौर्यन में जो मौर्यन साम्राज्य था उनके पतन के, उनके डिक्लाइन के क्या कारण रहे थे, कौन से कारण मुख्य थे जिस वजह से मौर्यन साम्राज्य का पतन हुआ। ठीक है दोस्तों, मौर्यन साम्राज्य का पतन <clears throat> क्यों हुआ था, ठीक है। तो जब अशोका की मृत्यु हुई, राजा अशोका, जब राजा अशोका की मृत्यु हुई तो उसके बाद आप देखेंगे कि मौर्यन साम्राज्य जो था वो काफ़ी ज़्यादा बिखरने लगा और सिर्फ एक ही ऐसे राजा दिखते हैं मौर्यन साम्राज्य में। अशोका के बाद एक ही ऐसे राजा थे जो उनके पोते थे। कौन थे? राजा दशरथ, जो राजा अशोका के पोते थे। सिर्फ इन्हीं के ऐसे सबूत मिलते हैं कि इन्होंने इंस्क्रिप्शन का इस्तेमाल किया। राजा अशोका पहले ऐसे राजा थे, ऐसे सम्राट थे जो अपनी जनता से, अपनी प्रजा से डायरेक्ट बातचीत किया करते थे और वो बातचीत इंस्क्रिप्शंस के माध्यम से किया करते थे। उसके बाद, और ये बताता है कि एक जो एडमिनिस्ट्रेशन है, प्रशासन है, एक राजा अगर अपनी जनता से संवाद कर रहा है तो ये बताता है कि वो साम्राज्य स्ट्रांग है। लेकिन हमें उसके बाद जो मिलता है, राजा अशोका के बाद सिर्फ राजा दशरथ ही ऐसे सम्राट थे जो जनता से डायरेक्ट बातचीत या संवाद किया करते थे। तो उसके बाद हमें और नहीं मिलता। तो इसका मतलब सबूत बताता है कि इस बाद में शायद जो राजा है उसकी छवि वीक होने लग गई होगी। और इसके बाद हम देखते हैं जो इम्पोर्टेंट फैक्टर्स थे, कौन से कारण थे, फैक्टर्स यानी कि कौन से कारण थे जो पतन के मुख्य कारण साबित हुए मौर्यन साम्राज्य के। क्योंकि हम जानते हैं कि राजा अशोका ने धम्म की नीति को अपनाया। कलिंगा के युद्ध के बाद राजा अशोका ने धम्म को अपना लिया और तभी उन्होंने क्या किया, तभी उन्होंने जो बलि दी जाती थी जानवरों की, उसको वहां पर प्रतिबंध उस पर लगा दिया, यानी कि बलि को रोक दिया। अब इससे हुआ क्या दोस्तों, इससे जब बलि को नहीं दी जाएगी, जब बलि वर्जित की गई है, ठीक है, जब बलि ही वर्जित कर दी गई तो जो धार्मिक अनुष्ठान हुआ करते थे, जो धार्मिक अनुष्ठानों में बलि का प्रचलन था, उस पर रोक लग गई। तो धार्मिक अनुष्ठान भी लोग अब उस तरह से परफॉर्म नहीं करेंगे। अब लोग धार्मिक अनुष्ठानों का जो प्रचलन था वो भी कम होने लगा। तो उससे क्या हुआ, उससे जो उस समय जो जो पुरोहित हुआ करते थे, जो पुरोहित हुआ करते थे, जो पंडित हुआ करते थे, पंडित पुरोहित हुआ करते थे, जो पूजा पाठ का जो पुजारी हुआ करते थे, बेसिकली जो पुजारी हुआ करते थे, जो इन सैक्रिफाइसेस को करवाया करते होंगे, उसमें नीति नियमों का जो ध्यान रखते होंगे और अपनी लाइवलीहुड आजीविका चलाने के लिए इन तरह की बलियों में पार्टिसिपेट करते होंगे, तो वो कौन हुआ करते थे? ज़्यादातर आप देखेंगे वो कौन हुआ करते थे, तो उस समय आप देखेंगे ये कार्य कौन करते थे, जो वर्ण व्यवस्था में जो ब्राह्मण वर्ण में आते थे वही व्यक्ति इस लोग इस कार्य को करते थे। तो जो ब्राह्मण जो वर्ण के जो लोग थे उनकी आजीविका को यहाँ पर नुकसान पहुँचा। क्यों? क्योंकि धार्मिक अनुष्ठान जैसे बलि जैसे चीज़ों पर रोक लग गया, प्रतिबंधित हो गई, तो इस वजह से जो आजीविका थी, जो लाइवलीहुड था ब्राह्मण वर्ण के लोग का, उसको चोट पहुंची। ठीक है, उसके अलावा आप देखेंगे वर्ण व्यवस्था में सबसे ऊपर आपको मिलेंगे ब्राह्मण। तो यानी कि कहीं ना कहीं यहाँ पर आप देखेंगे कि जो सामाजिक जो आ, सामाजिक जो संरचना है उसको चलाना, यानी कि एक मॉरल ऑर्डर जो है सोसाइटी का, सोसाइटी का जो ऑर्डर किस तरह से चलेगा, पहले इस चीज़ को भी कौन डायरेक्ट करता था, इस चीज़ का भी कौन ध्यान रखता था। जो ब्राह्मण वर्ण से आते थे वो भी वो ही इसी चीज़ का भी ध्यान रखते थे कि समाज में किस तरह का कंडक्ट होगा। लेकिन क्योंकि अशोका ने क्या करा, सिर्फ धम्म अपनाया ही नहीं, अशोका ने धम्म को इम्प्लीमेंट करने के लिए, धम्म जो उनकी नीति थी उसका पालन करवाने के लिए उन्होंने ऐसे अधिकारी नियुक्त किए जिनको कहा जाता था धम्म महामत्ताज। ठीक है, तो धम्म महामत्ताज कौन थे? धम्म महामत्ताज ऐसे अधिकारी थे जो अशोका ने नियुक्त किए थे ताकि वो समाज में ये देख सकें कि क्या कोई व्यक्ति धम्म की नीति का पालन अगर कर रहा है या नहीं कर रहा। जैसे अगर मान लीजिए बलि को प्रतिबंधित कर दिया, अगर कोई व्यक्ति अब बलि फिर भी दे रहा होगा, जानवरों का वहां पर अगर सेक्रीफाइस कर रहा होगा, तो वहां पर धम्म महामत्तास जाएंगे और देखेंगे कि भाई यहाँ पर बलि दी जा रही है, यानी कि धम्म की नीति का उल्लंघन हो रहा है, और फिर वहां पर उनको सजा दी जाएगी। ठीक है दोस्तों, वहां पर उनको सजा दी जाएगी। तो यानी कि अब आप देखेंगे <clears throat> समाज में नीति नियमों का पालन करवाने का काम भी पहले कौन कर रहा था? वर्ण व्यवस्था के हिसाब से जो ब्राह्मण वर्ण से आते थे लोग वही कर रहे थे। लेकिन अब पहले तो आप देखेंगे कि उनकी आजीविका को चोट पहुंची, उसके बाद देखेंगे कि जो उनकी प्रतिष्ठा थी कि भाई हमने यहाँ पर आप देखेंगे कि जो समाज में ऑर्डर है वो भी कौन चला रहा है अब, वो भी सरकारी जो नियुक्त, सरकार द्वारा नियुक्त किए गए जो धम्म महामत्ताज हैं वो इस कार्य को कर रहे थे। तो लाइवलीहुड पर भी चोट पहुंची और जो सामाजिक प्रतिष्ठा थी उस पर भी चोट पहुंची। तो इस इसकी वजह से आपको देखने को मिलेगा जो ब्राह्मण वर्ण का जो रिएक्शन हुआ किसकी तरफ, जो मौर्यंस थे उनकी तरफ यहाँ पर उनका एक रिएक्शन हुआ, उसको भी एक बड़ी वजह बताया जाता है किसके, मौर्यन साम्राज्य के पतन में। ठीक है, मौर्यन साम्राज्य के पतन में जो ब्राह्मण वर्ण से लोग आते थे उनकी तरफ उनका एक एक रिएक्शन भी बताया जाता है। तो इसीलिए आप देखेंगे कि एक फैक्टर जो है वो है ब्राह्मण, जो ब्राह्मणिकल रिएक्शन है मौर्यन साम्राज्य के लिए, वो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। उसके बाद आप देखेंगे <clears throat> कि एक तरह से हमें सबूत भी बाद में मिलते हैं कि इसी यही वजह रही होगी कि मौर्यन साम्राज्य के बाद जो साम्राज्य आपको देखने को मिलेंगे, जैसे आपको शुंग साम्राज्य मिलेगा, कानव साम्राज्य मिलेगा और आपको सातवाहन साम्राज्य मिलेगा। ये सभी साम्राज्य आपको देखने को मिलेगा कि ये सभी ब्राह्मण वर्ण से आने वाले राजाओं द्वारा स्थापित किए गए थे। ठीक है, तो एक तरह से रिएक्शन जो आपको देखने को मिलेगा, रिएक्शन समाज का किसको, मौर्यंस के समय, वो आपको मौर्यंस के अगेंस्ट जो रिएक्शन था समाज का, वो भी एक पतन का कारण था मौर्यन साम्राज्य के पतन में। ठीक है, उसके अलावा क्योंकि धम्म महामत्ताज, ठीक है, धम्म महामत्ताज जो थे, धम्म महामत्ताज जो थे उनकी नियुक्ति की गई थी। अब भाई आप किसी व्यक्ति को पावर अगर दे देंगे और उससे बताएंगे कि वो समाज में कौन व्यक्ति क्या कार्य करेगा, किस तरह के नीति नियमों को फॉलो करेगा, तो उस पावर का जो इस्तेमाल है वो गलत तरीके से भी हो सकता है। वो एक्सेसिव यानी कि ज़्यादा जो इस्तेमाल है पावर का, अधिक इस्तेमाल भी कर सकते हैं और उससे क्या होगा, उससे फिर ऑपरेसिव यानी कि ऑपरेशन एक्सप्लॉइटेशन होने लग जाएगा, लोगों पे अत्याचार होने लग जाएगा। और कई आपने देखा होगा जैसे पुलिस के भी हमें इस वक्त एग्जाम्पल कई बार मिलते हैं, कई बार पुलिस अधिकारी ज़रूरत से ज़्यादा बल का प्रयोग करते हैं आम नागरिक के खिलाफ, तो इसीलिए आम नागरिक की भी शिकायत फिर पुलिस के प्रति हो जाती है। तो उसी तरह से कुछ देखा गया, जो ऑफिसर्स थे, जो उस समय के ऑफिशियल्स थे, यानी कि कुछ ऐसे करप्ट ऑफिशियल्स भी थे जिनका यहाँ पर देखा गया कि उनकी वजह से जो नागरिक थे उन पर अत्याचार होने लगे। और इसके सबूत यहाँ पर भी मिलते हैं कि अशोका जो थे वो खुद उनके एक कलिंगा का जो उनका इंस्क्रिप्शन है, कलिंगा का जो एडिक्ट है, उसमें भी बताया गया है कि अशोका खुद इस बात से चिंतित थे कि जो नागरिक हैं, जो जनता, जो लोग हैं, उनके ऊपर जो ऑफिशियल्स हैं, कई बार उनको ऐसी कंप्लेंट्स मिली है कि उनके ऊपर क्या किया गया, उनके ऊपर अत्याचार किया गया। ठीक है दोस्तों, चलिए अब यहाँ पर इसीलिए आप देखेंगे जब अत्याचार कोई भी सरकार, कोई भी शासन के अपने नागरिकों पर करता है तो उस नागरिक जो है, उस राज्य के जो नागरिक हैं वो सरकार के खिलाफ हो जाते हैं, अगेंस्ट हो जाते हैं। तो इसी वजह से <laughs> यही वजह रही होगी।
शायद यही वजह भी, एक और यही वजह रही होगी कि जो लास्ट मौर्यन जो रूलर थे, जो लास्ट मौर्यन जो राजा थे, उनका वध हुआ, उनकी मृत्यु हुई किसके हाथों? उन्हीं के मिलिट्री कमांडर, उन्हीं के मिलिट्री कमांडर जो थे उन्होंने इस उनकी मृत्यु करी, ठीक है। पुष्यमित्र शुंग जो थे, पुष्यमित्र शुंग जो थे वो उनके कमांडर थे, ठीक है दोस्तों। पुष्यमित्र पुष्यमित्र शुंग, पुष्यमित्र शुंग जो थे वो बृहद्रथ यानी कि मौर्यन आर्मी में ही कमांडर थे और अपने ही कमांडर के हाथों एक राजा मारा जाए, ये एक बहुत बड़ा एक किस्सा था। और इसी वजह से आप देखेंगे कि कुछ जो मौर्यन साम्राज्य के अगेंस्ट जो लोग थे उन्होंने यहाँ पर, इसलिए आपको दिखेगा कि समाज में ज़्यादा, उस समय की सोसाइटी में ज़्यादा हल्ला गुल्ला भी नहीं हुआ कि भाई इतनी बड़ी बात हो गई कि एक कमांडर ने अपने राजा को मार दिया, लेकिन फिर भी आपको इतिहास में देखने को नहीं मिलता कि वहाँ के लोगों ने कुछ विद्रोह किया हो कि भाई हमारे राजा को क्यों मार दिया, ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता है। तो ये सबूत शायद हो सकता है इस बात का कि जो जनता थी वो भी उस रूल, उस शासन से परेशान हो चुकी थी और करप्ट शासन होने की वजह से ही जनता परेशान हुई होगी। और इसी वजह से आपको देखने को मिलता है कि जनता का समर्थन भी शायद उस समय जो शासन था, अशोका के बाद के जो शासक थे उनको शायद जनता का समर्थन भी प्राप्त नहीं था। तो यही कारण, एक और कारण बताया जाता है किसका, मौर्यन जो रूल था उसके पतन का, ठीक है दोस्तों, उसके पतन का एक कारण बताया जाता है। उसके अलावा हम देखते हैं हमेशा से कि फाइनेंस बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। किसी भी शासन को चलाने के लिए पैसा, कोष जो होता है, राजकोष बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो बहुत बड़ी मगध की आर्मी थी, ठीक है, उस पर पैसा खर्च करना, प्लस उसके अलावा आप शहरों का जब विस्तार करेंगे, जब नई नई जगह, नए नए शहर बसाएंगे, तो उसकी वजह से भी आपको पैसा खर्च करना पड़ेगा। तो आप देखेंगे कि लार्ज आर्मी प्लस जो एक्सपेंशन था, नई ज़मीन साफ कर कर उस पर शहर बसाने वाले, इसने भी काफ़ी दबाव डाला किस पर, जो स्टेट फाइनेंसेस थे, जो स्टेट फाइनेंसेस थे यानी कि जो जो राजकोष था उसके ऊपर काफ़ी दबाव आया और वित्तीय संकट यानी कि फाइनेंशियल क्राइसिस यहाँ पर मौर्यन साम्राज्य को देखनी पड़ी, जिसकी वजह से उनका खजाना खाली हो गया होगा और इस वजह से ये भी एक इम्पॉर्टेंट कारण रहा किसका, उनकी पतन का। उसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये रही कि जैसे सबसे पहले आप देखेंगे जो लोहा था, लोहा किसके पास आया, मगध के पास बहुत अधिक मात्रा में लोहा था, ठीक है, और इसकी वजह से मगध पावरफुल हुआ और मगध पावरफुल हुआ तो उसका विस्तार हुआ। तो लेकिन आप कब तक इस चीज़ को छुपा के रख लेंगे अपने पास, ये सीक्रेट कब तक रहेगा, ठीक है, ये कब तक आखिर सीक्रेट रह सकता है। बाद में क्या हुआ, आयरन, लोहा, लोहे की चीज़ें, लोहे के उपकरण, लोहे की पहुंच जो है बाकी साम्राज्य, बाकी लोगों तक भी पहुंच गई और फिर वो भी पावरफुल हो गए। और फिर आप देखेंगे मगध की जो पावर थी एक तरह एक समय पर लोहा जो उसके पास ही थी, बाद में वही ताकत बाकी साम्राज्यों के पास भी पहुंच गई और फिर उन्होंने मगध मगध से टक्कर ली और बाद में आप देखेंगे कि बाकी साम्राज्य भी उभर कर सामने आते हैं, जैसे शुंग डायनेस्टी आती है, कानव आते हैं और सातवाहना आते हैं। क्यों? क्योंकि इन तक भी लोहे की पहुंच बन चुकी थी। जैसे अगर आप देखें टेक्नोलॉजी जो है, टेक्नोलॉजी जो है एक समय तक, ठीक है, अमेरिका जो था दोस्तों, अमेरिका का इस पर राज था। अब आप देखते हैं कि चाइना के पास भी ये चीज़ पहुंचती जा रही है, तो चाइना भी धीरे धीरे खड़ा हो रहा है। तो कोई भी चीज़ एक समय तक ही सीक्रेट रह सकती है, उसके बाद वो जब दूसरों तक पहुंचती है तो वो उन लोगों का भी, दूसरे जो आपके शत्रु हैं उनका भी विकास होता है। सेम चीज़ जैसी आज हम देखने को मिल रही है, जो सीक्रेट्स हैं, जो टेक्नोलॉजी है, वो ज़्यादा सीक्रेट्स नहीं रहेंगी और चाइना ही इसीलिए अब डेवलप हो रहा है और अमेरिका को चुनौती दे रहा है। सेम समय मगध के, सेम चीज़ मगध के साम्राज्य के शासनकाल में भी रही होगी, ठीक है। उसके अलावा जो था आप देखेंगे जो भारत का नक्शा है अगर, ठीक है, तो अगर आप देखेंगे तो जो ईस्टर्न साइड है यहाँ पर ज़्यादा जोर दिया गया था। ये वाली जो साइड है नॉर्थ वेस्ट, इसकी सीमाएं थी, उसको सुरक्षित करने पर ध्यान नहीं दिया गया था, ठीक है। इन सीमाओं को इन सीमाओं को सुरक्षित करने पर ध्यान नहीं दिया गया था और इस वजह से आप देखेंगे कि आगे चलकर नॉर्थ वेस्ट से भारत के कई तरह के इन्वेजन्स होते हैं। <clears throat> कई तरह के इन्वेजन्स होते हैं। सबसे पहला इन्वेजन किसका होता है? इंडो ग्रीक्स का, ठीक है। इंडो ग्रीक्स भारत में सबसे पहले इन्वेड करते हैं। क्यों? क्योंकि आप देखिए <clears throat> यहाँ से थे स्काइथियंस, ठीक है, यहाँ पे स्काइथियंस थे। अब हुआ क्या, स्काइथियंस जो थे ईरान की तरफ थे, ईरान की तरफ थे स्काइथियंस। अब आप देखेंगे जब अलेक्जेंडर का भारत में आक्रमण हुआ था तो ये लोग भारत में एंट्री नहीं कर पाए थे। ये लोग कहाँ रुक गए थे? ये भारत की सीमा से पहले कहाँ पर? अफगानिस्तान में रुक गए थे, अफगानिस्तान में रुक गए थे, जहां पर अगर आप देखें तो बैक्ट्रिया जो जगह है वहां रुक गए थे, अंदर नहीं आ पाए थे। तो इंडो ग्रीक जो थे, ग्रीक लोग वहीं पर रुक गए थे, ठीक है, भारत की पश्चिमी सीमा के बाहर रुक गए थे, चलिए अफगानिस्तान वाले क्षेत्र में। लेकिन हुआ क्या, आप देखेंगे बाद में 220 बीसी के आसपास जो थे, जो चाइना के जो शासक थे, उन्होंने यहाँ पर दीवार बना ली, ठीक है, उन्होंने यहाँ पर अपने लिए दीवार बना ली। लेकिन भारत ने ऐसा कुछ प्रबंध किया ही नहीं, भारत के शासकों ने। फिर आप देखेंगे हुआ क्या, उसके बाद क्या होता है दोस्तों, ये जो ये जो ट्राइब थी स्काइथियंस ईरान की, ये लोग भारत की तरफ जब बढ़ते हैं तो इससे क्या होता है, ये इंडो ग्रीक्स की तरफ बढ़ते हैं, ये इंडो ग्रीक्स के लोगों पर कब्जा करते हैं और इंडो ग्रीक्स <clears throat> के जो लोग हैं वो अब इनको मजबूरी में, क्योंकि ये चाइना की तरफ नहीं जा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर तो दीवार है, यहाँ पर ये नहीं जा सकते हैं, तो ये कहाँ जाएंगे, इनका भी आपको देखने को मिलेगा एक्सपेंशन, एक्सपेंशन फिर इंडिया की तरफ होता है। और इसीलिए सबसे पहले जो भारत में इन्वेजन की हुआ था वो इंडो ग्रीक्स का हुआ था। क्यों? क्योंकि यहाँ से जो स्काइथियंस थे वो इनको प्रेशर दे रहे थे, चाइना ये जा नहीं सकते थे, तो ये कहाँ पर आए, ये भारत में, यानी कि भारत की सीमाओं में इन्होंने आक्रमण किया।
ठीक है। तो इस तरह के हम देखते हैं किसी भी तरह के इस तरह के हमें भारत के राजाओं में नहीं मिलते, इसीलिए जो दीवार बनाना भारत के राजाओं ने नहीं किया, चाइना ने समय पर कर लिया, इसलिए चाइना में इन्वेजन नहीं हुआ। लेकिन भारत में उस समय कोई दीवार नहीं थी, इसलिए इन्वेजन हुआ और हमारी जो पश्चिमी सीमाएं थी वो सुरक्षित नहीं थी। और आप देखेंगे इसीलिए जो इंडो ग्रीक्स थे, जो ग्रीक्स थे, इन्होंने सबसे पहले भारत में आक्रमण किया। ठीक है दोस्तों, तो अब ये सिंपल सा प्रश्न है, बताएंगे यहाँ पर, बहुत ही सिंपल है, पुरानी <clears throat> जो क्लासेस हैं उसके बेसिस पर है। कौन सा ऐसा जो जो मुदा राक्षस जो प्ले था, ठीक है, जो मुदा राक्षस जो प्ले था उसका मुख्य विषय क्या है? ठीक है, मुदा राक्षस जो विषय था, जो प्ले था, जो नाटक था, विशाखा दत्त द्वारा लिखा गया, उसका मुख्य शीर्षक यानी कि उसका जो जो उसका थीम है, उसका सब्जेक्ट है, वो क्या था? क्या वो बात करता है दो देवताओं और राक्षसों के बीच के संघर्ष की? बिल्कुल नहीं। क्या वो आर्य राजकुमार और एक आदिवासी महिला की रोमांटिक कहानी के बारे में बात करता है मुदा राक्षस? बिल्कुल नहीं। क्या वो दो आर्य और जनजातियों के बीच के संघर्ष की? बिल्कुल नहीं। तो उसका सही जवाब है ए, चंद्रगुप्त मौर्य के समय पर जिस प्रकार की साजिशें करी थी किन्होंने, चाणक्य ने, ठीक है, चाणक्य ने, ताकि चंद्रगुप्त जो है वो राजा बन जाए, उस पर आधारित है ये नाटक मुदा राक्षस, जो कि लिखा है विशाखा दत्त ने। तो इसका जो सही जवाब है दोस्तों वो है डी। ठीक है दोस्तों, तो इसका सही जवाब है डी। ठीक है दोस्तों, इसका सही जवाब है डी। और काफ़ी दोस्तों अब क्लास हो चुकी है ऑलरेडी, एक आवर हो चुका है, तो आई होप क्लास ज़्यादा लंबी ना हो जाए। ठीक है, तो आई होप आप सबको ये क्लास समझ आई होगी। और आज जो है मौर्य साम्राज्य उसका यहाँ पर फाइनल ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। और इसके बाद हम अगला जो चीज़ शुरू कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों, वो करेंगे पोस्ट मौर्यन समय पर। पोस्ट मौर्यन साम्राज्य जितने हुए थे, जैसे शुंग डायनेस्टी पढ़ेंगे, शुंग डायनेस्टी पढ़ेंगे, कानवस को थोड़ा सा देखेंगे, इंडो ग्रीक्स पढ़ेंगे, ठीक है, और उसके अलावा शाकाज पढ़ेंगे, पार्थियंस पढ़ेंगे, सातवाहन पढ़ेंगे, सातवाहन पढ़ेंगे। ठीक है, ये सारी डायनेस्टी अब हम पढ़ेंगे कब, जो अब हमारा पोस्ट मौर्यन फेज जो शुरू होगा, इसमें हम सारी डायनेस्टीज कवर करेंगे। तो आई होप आपको सब लोगों को वीडियोस पसंद आई होगी, और जिन भी लोगों को वीडियोस पसंद आई है वीडियोस को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। ठीक है दोस्तों, हम यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस करवाने पर भी ध्यान दे रहे हैं, आपकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करवाने पर ध्यान दे रहे हैं एमसीक्यू के माध्यम से। मैंने देखा शाम, आप देखिए शुरू में भी क्विज होता है, लास्ट में भी एक एमसीक्यू होता है, उसके बाद एमसीक्यू की मैराथन होती है, उसके बाद हम यहाँ पर एनसीईआरटी से भी एमसीक्यू लेकर आएंगे। <coughs> तो ऑलरेडी हम काफ़ी चीज़ें कवर कर रहे हैं दोस्तों। अगर अच्छा लगा है तो चैनल को लाइक करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो करेंगे अगर कोई भी आपका डाउट है तो। कोई भी डाउट है तो यहाँ पर मैं सबके डाउट दोस्तों नहीं ले सकता हूँ, क्लास बहुत लंबी हो जाएगी, ठीक है, क्लास बहुत लंबी हो जाएगी। <coughs> तो क्लास लंबी ना हो इसलिए आप मुझे पर्सनल डाउट भी पूछ सकते हैं, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, नहीं तो आप मुझे मेल भी कर सकते हैं, ठीक है। आप लोग मुझे मेल भी कर सकते हैं, मैं सभी लोगों को जो भी पर्सनल डाउट है उनके पर्सनली यहाँ पर रिप्लाई करूँगा। और क्योंकि सेशन लंबा हो जाता है और कुछ लोग जो पढ़ने आते हैं उनको भी डिस्टर्बेंस होती है, इसलिए हर डाउट मैं यहाँ सॉल्व नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। तो अगर अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए और अपना ख्याल रखिए दोस्तों।